प्रतिभूति घोटाला पर निबंध। करोड़ों रुपए के प्रतिभूति घोटाले ने भारतीय शेयर बाजार को झकझोर दिया। सारा कारोबार ठप पड़ गया और बंबई के शेयर बाजार के दलाल हर्षद मेहता को इस घोटाले की जड़ में बताया गया। इससे जुड़ा सारा घटना चक्र और इससे जुड़ी रकम दिमाग को चक्कर में डाल देने वाली है। इससे पहले जितने भी घोटाले हुए हैं, उनमें यह शायद सबसे बड़ा है। शेयरों में लगाने के लिए, बैंकों से धन लेने के लिए अपनाए गए ढंग भी शायद निराले थे। प्रतिभूति घोटाला जनता के साथ बहुत बड़ा धोखा था। घोटालों में बैंकों के शामिल होने की घटनाएँ आम रही है और पहले भी सुनने में आई है। लेकिन बैंक घोटालों में किसी दलाल का हाथ होने की बात पहले कभी नहीं सुनी गई थी। पहले बैंकों के घोटाले में आमतौर से ऐसे बड़े व्यापारियों के हाथ होने का पता लगा था, जिनके बैंकों और राजनीतिज्ञों दोनों से घनिष्ठ संबंध थे। लेकिन यह घोटाला सारतः मुद्रा बाजार का है। इसमें कुछ लोगों को फायदा पहुँचाने के लिए शेयर बाजार और बैंकों व मुद्रा बाजार के बीच साठगांठ थी। हर्षद मेहता बहुत सूझबूझ वाला दलाल है। उसे शेयरों को परखने में महारत है। लेकिन वास्तव में उसे सफलता मिलनी तब शुरू हुई जब वह बैंकों के उन बड़े अधिकारियों के करीब आ गया जो धन कमाने के लिए उतावले थे और जिन्होंने हर्षद मेहता को रोजमर्रा के मुद्रा बाजार में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करने वाला व्यक्ति बनाने के लिए रिजर्व बैंक की हिदायतों को उठाकर ताक पर रख दिया। प्रतिभूतियों के लेन देन में हुई अनियमितताओं की जाँच करने हेतु बनी जान किरमन समिति ने अपनी चौथी रिपोर्ट में बताया है कि बैंकों और अन्य वित्तीय संस्थाओं की कल 1.0 टू 1.45 करोड़ रुपए की रकम का घोटाला हुआ है। तीसरी रिपोर्ट के छह महीने बाद समिति की 176 पृष्ठों की चौथी रिपोर्ट में इस घोटाले में दो विदेशी बैंकों, स्टैंडर्ड चार्टर्ड और एएनजे ग्रिंडलेज और चार भारतीय बैंकों और वित्तीय संस्थाओं की मिलीभगत है।
इस रिपोर्ट में हितेन पी दलाल की भूमिका को ज़्यादा उछाला गया है और हर्षद मेहता की भूमिका को कम। इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि बैंकों और वित्तीय संस्थाओं तथा दलालों के बीच साठगांठ के फलस्वरूप पोर्टफोलियो मैनेजमेंट स्कीमों के बारे में रिजर्व बैंक की हिदायतों का उल्लंघन करते हुए इन दलालों को शेयर बाजार में लगाने के लिए बैंकों और वित्तीय संस्थाओं से धन दिया गया। विदेशी बैंकों के अलावा समिति ने Can bank financial services limited, जो कनारा बैंक की सब्सिडरी संस्था है, Andhra bank financial services limited, state bank of Patiala और विजया बैंक की भूमिका का भी जिक्र किया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि घोटाले वाली रकम के संशोधित आंकड़ों में उन प्रतिभूतियों को शामिल नहीं किया गया है जो स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक और Andhra bank financial services limited के पास है, क्योंकि उनके प्राप्त मूल्य का निर्धारण अभी होना है। प्रतिभूति घोटाले में कैनफिना की 666.73 करोड़ रुपए की रकम फंसी है। रिजर्व बैंक की हिदायतों के उल्लंघन, आंतरिक नियंत्रण प्रणाली की विफलता और अकाउंट पेई चेकों के संबंध में बैंकों के नियमों का पालन न किए जाने के मामलों को सरकार और रिजर्व बैंक ने बड़ी गंभीर बात माना है। इस मामले में फर्ज अदायगी में चूक और धोखाधड़ी की जिम्मेदारी किसकी है, इस पर विचार किया जा रहा है। जांच करने के लिए बनाई गई रिजर्व बैंक की समिति ने उन तरकीबों की एक सूची दी है जिनकी मदद से बैंकों का धन कुछ दलालों की निजी खातों में डाला गया। यह इस बात का प्रत्यक्षतया सबूत है कि बैंकों के अधिकारियों ने धोखाधड़ी करके धन निकाला। सीबीआई की जांच भी चल रही है। यह पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि किन लोगों की जिम्मेदारी थी और किनकी बेपरवाही या साठगांठ से अपराध हुए। सरकार उन लोगों के खिलाफ कार्यवाही करके उनसे बैंकों की रकम वसूल करने की कोशिश करेगी जिन्होंने नाजायज तरीके से धन निकाला और उसका दुरुपयोग किया है। सरकार अपराधियों को दंड भी देगी।